हेलो गाईज विलकम बैक टो इस बीडियों में हम बात करने वाले हैं बिहार के एक पहुती फेमस रोई स्टिशन के बारे में जिसका नाम है मुकख़रिया रोई श्टिशन अगर आप इस रोई श्टिशन से लोकल है तो कमेंट करके बताएपार onsूर् कि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस रेलवे स्टेशन पे क्या क्या फैसलिटी अबलेबल नहीं इस रेलवे स्टेशन पे कौन कौन से ट्रेनेर रूपती है और वह बहुत कुछ तो वीडियो को फूरा देखें गाईज वीडियो में आगे बनने से पहले मैं आपको बता तूँ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक शर्टो हिट एट लाइक और सब्सक्राइब बटन इस रेलवे स्टेशन के स्टेशन कोड है MFA टोटल यहां पर दो प्लाटफॉर्म है कटियार डिविजन के अंदर करती है रेलवे स्टेशन आता है नॉर्थ इस्ट फ्रंटियर रेलवे जोन के अंदर अगर आप इस railway station पे गया हो तो comment करके बताएगा ज़रूर सो गाई चलिए आपको बताते हैं इस railway station पे क्या क्या facility अबलेबल है मैं आपको बता लूँ इस railway station पे आपको drinking water facility, food stall facility अबलेबल है railway station के बाहर में parking area है जहां पे आप अपनी गारी पार्क कर सकते हो इस railway station पे foot over bridge है, ticket counter है, waiting room है और भी बहुत सारा facility अबलेबल है इस railway station पे आपको बता लूँ इस railway station पे दो platform है 18 train इस railway station पे hold करती है, 0 train या से और्गिनेट होती है, 0 train या से terminate होती है चलिए आपको कुछ express trainों के नाम बताता हूँ जो कि इस railway station पे hold करती है कुछ express trainों के नाम जानने से पहले, अगर आपने भी इस railway station से कोई express train पकड़ा है या लोकल train तो उस train का नाम कमेंट करके बताएगा ज़रूर सीली गुरी का टीहार डेमवा पैसेंजर, मालदा टाउन इंटर सिटी एक्सप्रेस और भी बहुत सारी express train इस railway station पे hold करती है अगर आपको भी कुछ express trainों के नाम पता है, जो किस railway station पे hold करती है, तो कमेंट करके बताएगा ज़रूर मैं आपको बता दूँ, railway station के बाहर में आपको ट्रांसोर फैसलेटी इसली मिल जाता है और मैं आपको बता दूँ, within 5 km टे डिस्टेंस पे आपको रहने के लिए एक बैसरी रूम मिल जाएगा So guys, इस वीडियो को करते ही पेंट, अगर चैनल पे नहीं हो तो please make sure to hit that like and subscribe button और comment करके बताएगे कि वीडियो आपको कैसा लगा